India VIX में थोड़ी नरमी हमें देखने को मिली है और यह नरमी जो आई है मार्केट में हमें Nifty के ऊपर थोड़ा रेंज बाउंड मूवमेंट देखने को मिला है। तो यही वह देता है जो डिसाइड करेगा आगे मार्केट में क्या होने वाला है। अगर India VIX यहाँ से फिर से ऊपर की तरफ राइज होना शुरू होगा तो फिर से हमें मार्केट में वोलेटाइल मूव देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर यह कहीं ना कहीं अपने मीडियन की तरफ सेटल हो जाता है तो मार्केट अपने नॉर्मल की तरफ फिर से वापस आने लगेगा। क्या मार्केट सच में अपने नॉर्मल की तरफ आने लगा है? अगर इस चीज़ को आपको फाइंड करना है तो फिर Nifty और Bank Nifty का Future OI बिल्डअप देखेंगे तो आपको इसका आंसर मिलेगा। सबसे पहले तो आप देखिए Nifty के ऊपर पिछले दिन हमें लॉन्ग अनवाइंडिंग होते हुए दिखाई पड़ा। जिन लोगों ने तेजी कर रखी थी उन्होंने अपने पोजीशन को कम किया है। साथ ही साथ पिछले पाँच दिनों पे देखेंगे तो शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है। लेकिन Bank Nifty को अगर आप देखेंगे तो इंट्राडे में भी इसके ऊपर हमें शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ा। साथ ही साथ मीडियम टर्म के एवरेज के ऊपर भी अगर हम देखेंगे तो वहाँ शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है। मतलब Bank Nifty में हमें थोड़ी सी वीकनेस दिखाई पड़ रही है Nifty के मुकाबले, लेकिन Nifty में भी वीकनेस है, लेकिन Bank Nifty में वह वीकनेस थोड़ी ज़्यादा दिखाई पड़ रही है। और दोनों को कंबाइन करके पूरे मार्केट का अगर हम लोग सेंटीमेंट फाइंड करने की कोशिश करें तो अभी भी मार्केट में जो सेंटीमेंट है वो वीकनेस वाला बना हुआ है। अभी भी वह रिकवरी जो हमें चाहिए वो अभी मिलते हुए नहीं दिखाई पड़ रही है। पूरे मार्केट के सेंटीमेंट को समझने के लिए OI Spurts ऐसा देता है जो क्लियरली आपको पूरे मार्केट का सेंटीमेंट बता देता है। तो आइए सबसे पहले हम लोग OI Spurts की बात करें, लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अगर यहाँ पे OI Spurts के ऊपर आप देखेंगे तो 24,950 के ऊपर पुट के ऊपर में बाई होते हुए दिखाई पड़ रहा है Nifty के, और Nifty के 24,900 के पुट पे भी बाई होते हुए दिखाई पड़ रहा है। एक्सपायरी 17 अक्टूबर की है। आप देखिए Bank Nifty के कॉल के ऊपर बाई दिखाई पड़ा है, Bank Nifty के कॉल के ऊपर बाई दिखाई पड़ा है, Nifty के पुट पे बाई दिखाई पड़ा, Bank Nifty के पुट पे भी बाई होते हुए हमें दिखाई पड़ा है। और भी आप देखेंगे कि Nifty के बहुत सारे पुट के ऊपर बाई होते हुए दिखाई पड़ा है। Bank Nifty में थोड़ा सा मिला जुला हमें दिखाई पड़ रहा है कि कहीं कहीं कॉल भी बाई हुए हैं, कहीं पुट भी बाई हुए हैं। तो इससे एक चीज़ तो पता चल रहा है कि जिन लोगों ने Nifty कमजोरी करनी है उन्होंने Nifty को चुना है, लेकिन बैंक पे अभी भी लोग पूरे कंफ्यूज हैं और डायरेक्शन के डायरेक्शन को सही तरह से पता नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए हमें दोनों तरफ इसके ऊपर पोजीशन बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। ओवरऑल मार्केट का पूरा व्यू लेंगे तो मार्केट अभी भी अपने एक डायरेक्शन की खोजने की कोशिश कर रहा है, तलाश कर रहा है। आइए अब बात कर लेते हैं कि वो कौन सा लेवल है जो निफ्टी के ऊपर रेसिस्टेंस और सपोर्ट का काम करेंगे। इसके लिए हम लोग ऑप्शन चेन पे आए हैं और देखिए 24,964 के ऊपर निफ्टी की क्लोजिंग देखने को मिली है। 17 अक्टूबर की हम लोग बात कर रहे हैं। इस लेवल को देखेंगे तो आप two lakh thirty one thousand lots का open interest खड़ा पाएंगे। 73,000 लॉट्स का open interest एडिशन आपको मिलेगा। स्ट्राइक है 25,000 का। इसके ऊपर अगर गए तो यहाँ देखिए one lakh thirty thousand lots का open interest आपको खड़ा मिल जाएगा। 25,100 का स्ट्राइक है। इस जगह देखिए one lakh fifty nine thousand lots का open interest दिखाई पड़ेगा। 25,200 का स्ट्राइक है और इसके ऊपर आपको यहाँ पे मिलेगा one lakh eighty one thousand lots का open interest, 25,500 का स्ट्राइक है। तो मेजर रेसिस्टेंस अभी जो आपके सामने दिखाई पड़ेंगे वह है 25,000 का, 25,200 का और उसके बाद 25,500 का। सपोर्ट की बात करेंगे तो 1,08,000 लॉट्स का open interest आपको यहाँ पे दिखेगा। 28,000 लॉट्स का open interest एडिशन है, 24,900 का स्ट्राइक। इसके बाद इस लेवल पे 24,800 के लेवल पे 77,000 लॉट्स और 24,700 के लेवल पे आपको 78,000 लॉट्स के open interest खड़ा मिलेंगे। और आपको इसके नीचे जो सपोर्ट दिखेगा वह है 24,500 के स्ट्राइक के ऊपर, जहां आपको 1,10,000 लॉट्स के open interest खड़ा दिखाई पड़ेंगे। तो मेजर सपोर्ट आपको जो दिखाई पड़ रहा है निफ्टी के ऊपर वह है 24,800, 24,700 और 24,500 के ऊपर। मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल की बात करेंगे निफ्टी ऑप्शन चेन के ऊपर तो 25,000 का जो लेवल है आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल नजर आएगा और यह डिसाइडर लेवल भी है। देखिए क्यों, क्योंकि इस लेवल पे देखिए two lakh thirty one thousand lots का open interest खड़ा मिलेगा, 73,000 लॉट्स का open interest एडिशन है और वहीं आप पुट में देखेंगे तो one lakh ninety eight thousand lots का open interest आपको यहाँ मिलेगा। तो यह वह लेवल है जिस लेवल पे आप देखिए मैक्सिमम हमें कॉल राइटर्स देखने को भी मिल रहे हैं और मैक्सिमम पुट राइटर्स भी देखने को मिल रहे हैं। इस तरह से कॉल और पुट राइटर्स हमें जब भी किसी एक स्ट्राइक पर देखने को मिलते हैं तो ये सिंपल इंडिकेट करता है, इंडिकेशन है कि अभी भी मार्केट अपने डायरेक्शन की तलाश में है और वो खोज नहीं पा रहा है। ट्रेडिंग रेंज की बात करेंगे तो एक स्मॉलर ट्रेडिंग रेंज हमें दिखाई पड़ रहा है निफ्टी के ऊपर 24,900 से लेके 25,100 के एक ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ रहा है स्मॉलर, 25,000 के ऊपर रहेगा तो 25,050 और 25,100 की तरफ जाएंगे, लेकिन इसके नीचे फिसलेंगे तो 24,950 और 24,900 की तरफ जा सकते हैं। बड़ी तेजी या मंदी हमें देखने को तब मिलेगी जब Nifty 24,900 को ब्रेक करेगा तो नीचे 24,800 की तरफ जा सकता है, ऊपर 25,100 को ब्रेक करता है तो 25,200 की तरफ भी जा सकता है। ठीक है, पीसीआर देखिए 0.59 के ऊपर है, मतलब अभी भी ओवरसोल्ड जोन में दिखाई पड़ेगा और नीचे अगर Nifty जाता है तो थोड़ी बाइंग आते हुए दिखाई पड़ रही है और ये होता रहेगा। Max Pain आप देखेंगे 25,000 के ऊपर है, बता रहा है कि मार्केट अभी रेंज में रह सकता है। Nifty का OI बिल्डअप देखेंगे तो आपको इधर 24,900 के नीचे आपको थोड़े से पुट राइटर्स दिखाई पड़ेंगे, इधर कॉल राइटर्स जबरदस्त दिखाई पड़ेंगे, यहाँ पुट बाइंग भी होते हुए दिखाई पड़ी है और पुट के लॉन्ग में थोड़ी अनवाइंडिंग भी होते हुए दिखाई पड़ी है। मतलब जो तेजी करने वाले ट्रेडर्स हैं उनके मन में थोड़ी कंफ्यूजन दिखाई पड़ रहा है। जो बेयर्स हैं वे पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है कि उनको अभी क्या करना है, मंदी करनी है। लेकिन ओवरऑल अगर इसका एक डायरेक्शन देखें कि क्या लग रहा है तो आपको रेंज बाउंड से नेगेटिव की तरफ डायरेक्शन दिखाई पड़ेगा Nifty का। कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लग रहा है Nifty के डायरेक्शन को लेके और Nifty कहाँ तक जा सकता है।